नमस्कार, Capital TV का खास शो राहुल का अग्निपथ देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। राहुल गांधी अपने अग्निपथ में आज फिर से नौ दिन के लंबे ब्रेक एंड रेस्ट के बाद उतर आए हैं। दिल्ली से दोबारा शुरू हुई ये यात्रा अब उत्तर प्रदेश में प्रवेश करेगी, पर अब राहुल गांधी का सुरक्षा बड़ा मुद्दा बन गया है। हालांकि राहुल गांधी की सुरक्षा और पुख्ता करने का आश्वासन जरूर दिया गया, पर राहुल गांधी की सुरक्षा में चूक की बात के इनकार के बाद भी राजनीति क्यों Congress कर रही है? Congress ने राहुल गांधी की सुरक्षा में चूक के मामले पर गृह मंत्रालय को चिट्ठी लिखी थी। इसे लेकर CRPF ने गृह मंत्रालय को जवाब भी सौंप दिया। CRPF ने गृह मंत्रालय को बताया कि राहुल गांधी ने दो हज़ार बीस से अब तक एक सौ तेरह बार सुरक्षा के नियमों का उल्लंघन किया है। CRPF के मुताबिक कई बार Bharat Jodo yatra के दौरान भी ऐसा हुआ। तो ये Congress की कौन सी नई चाल है, आज इसे समझेंगे। बातचीत के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं Capital TV के एग्जीक्यूटिव एडिटर राजीव जी। राजीव जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
आज से फिर ये यात्रा शुरू हो रही है, क्या ब्रेक के बाद राहुल गांधी और भी ज्यादा एनर्जी के साथ आज से नजर आएंगे?
अगर देखा जाए तो राहुल गांधी का यात्रा जो चली, राहुल गांधी की यात्रा में ये नौ दिन का ब्रेक एक सौ आठ दिनों के ऊपर भारी पड़ा है। मतलब वो जो अभी तक यात्रा में लगभग थोड़े बहुत जो उन्होंने कमाया था, इस नौ दिनों में उन्होंने सारा का सारा गंवा दिया। क्योंकि यात्रा के बीच के इस पड़ाव में Congress को मंथन करने का समय मिला, लेकिन जब बुद्धि भ्रष्ट हो और मंथन की दिशा ही उल्टी हो तो ऐसे में मंथन से जो परिणाम निकलेगा वो अमृत के बदले विष होगा। ये मंथन का परिणाम उसकी स्ट्रेटजी के ऊपर डिपेंड करती है कि आप किस दिशा में चल रहे हो। राहुल गांधी की यात्रा Congress को मजबूत करने के लिए चलाई गई थी कि Congress को मजबूत किया जाएगा। अब Congress मजबूत होने का मतलब सिर्फ भारतीय जनता पार्टी को कमजोर करना नहीं होता है। अगर पूरे हिंदुस्तान में देखा जाए तो Congress के लिए सबसे बड़ी समस्या यह है कि वो सोचती है कि भारतीय जनता पार्टी कमजोर होगी तभी Congress मजबूत होगी, जबकि केरल में भारतीय जनता पार्टी Congress के लिए चुनौती नहीं है। तमिलनाडु में भारतीय जनता पार्टी Congress के लिए चुनौती नहीं है। तेलंगाना में अब Congress के लिए या टीआरएस के लिए भारतीय जनता पार्टी चुनौती बनी है। आंध्र प्रदेश में Congress के लिए चुनौती सबसे बड़ी जो हो सकती है वो भारतीय जनता पार्टी नहीं है।
वो हैं दूसरी पार्टियां टीडीपी हो सकती है या फिर वाईएसआरसीपी हो सकती है। तो ये साउथ के सारे राज्यों की बात है जहां पर राहुल गांधी ने सबसे ज्यादा समय दिया है। दूसरे स्तर पर देखें तो और जो नॉर्थ के स्टेट है जहां पर भाजपा और Congress के बीच टकराव चलती है वो है राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़। लेकिन भारतीय जनता पार्टी के लिए और Congress के लिए ये बड़ी चुनौती इस बात के लिए होती है कि उत्तर प्रदेश में क्या Congress भारतीय जनता पार्टी के वोट से जीतेगी या सपा और बसपा को कमजोर करके जीतेगी। बिहार में भारतीय जनता पार्टी को कमजोर करके Congress आगे बढ़ेगी या फिर जदयू और राजद या छोटी-छोटी पार्टियां जो है, जो एंटी बीजेपी वोट अभी ले रही है उसको कमजोर करके Congress मजबूत होगी। ये स्ट्रेटजी जो रही, ये 9 दिन के इस मंथन में और दुष्परिणाम सामने आए कि भाई भारतीय जनता पार्टी को टारगेट करो, क्योंकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वर्सेस राहुल गांधी करना है 2024 में। अब ये स्ट्रेटजी उनके लिए नुकसानदायक साबित हुई। इसके लिए इन्होंने 2-3 प्लान बनाए और भाजपा पर डायरेक्ट हमला करना शुरू कर दिया। उसमें ये CRPF का मुद्दा आया, जो सिक्योरिटी ब्रीच का मुद्दा है, जिसके बारे में आपने बताया कि गृह, केंद्रीय गृह मंत्री को चिट्ठी लिखी गई। केसी वेणुगोपाल ने चिट्ठी लिखकर कहा कि भाई अब आगे राहुल गांधी की यात्रा बहुत सेंसिटिव स्टेट में पहुंचने वाली है। ये राज्य जो है सेंसिटिव है सुरक्षा के लिहाज से, पंजाब में जाना है और जम्मू कश्मीर में जाना है, ये दोनों ज़्यादा खतरनाक है।
लेकिन जिस तरह से सुरक्षा को लेकर मुद्दा बनाया गया, कई तरह की बातें सामने आई, लेकिन अब तो CRPF ने भी साफ कह दिया कि राहुल गांधी खुद सिक्योरिटी के रूल्स रेगुलेशन को तोड़ते हुए आए हैं। इस पे अब क्या राहुल गांधी कुछ कहेंगे?
बिल्कुल यही बात है, यही बात है कि जो चीज़ें इनको मंथन में सोचना चाहिए था, ये भारतीय जनता पार्टी को और केंद्र सरकार को टारगेट करने के लिए एक मुद्दा उठाया, लेकिन इन लोगों ने ये नहीं सोचा कि इस मुद्दे का परिणाम क्या हो सकता है। इन्होंने मुद्दा तो उठा दिया कि सुरक्षा दीजिए, सुरक्षा मुहैया कराइए और जेड प्लस सिक्योरिटी है तो CRPF को जिम्मेदारी होगी। अब केंद्र सरकार तो जवाब और सवाल उसी से करेगी, इसलिए इन लोगों ने मुद्दा उठाया भाजपा को घेरने के लिए, खुद ही घिर के रह गए, क्योंकि CRPF ने कह दिया कि 113 बार इन्होंने सिक्योरिटी ब्रीच किया है, सुरक्षा के घेरे को तोड़ा है।
वो भी Bharat Jodo यात्रा में भी किया,
Bharat Jodo yatra में भी किया, क्योंकि साउथ से जब चल रहे थे तो हीरोगिरी दिखाने के लिए लोगों से मिलना, हाथ मिलाना, उसके बाद बारिश में ब-, बच्चे को गोद उठाना, सुरक्षा का कोई ख्याल ही नहीं था।
कभी बच्चे को गोद उठा लेना।
लेकिन जैसे ही दिल्ली पहुंचे और 9 दिन का ब्रेक हुआ, इन लोगों को लगा कि 9 दिन में तो सारे लोग भूल जाएंगे, मीडिया भी तवज्जो नहीं देगी, तो इसलिए मीडिया में बने रहने के लिए, और जो विफल हुई है राहुल गांधी की यात्रा, जिसको Bharat Jodo yatra के बदले मुस्लिम जोड़ो यात्रा कहा जाना चाहिए, क्योंकि ये भारतीय जनता पार्टी या दूसरे लोग नहीं कह रहे हैं, ये Congress के ही बड़े नेता कह रहे हैं, ए के एंटनी। उन्होंने कहा है कि ये Bharat Jodo yatra जो है ये अल्पसंख्यकों को जोड़ने वाली यात्रा है, इससे कुछ नहीं होने वाला है Congress को। Congress को तो चाहिए कि हिंदुओं को भी जोड़े, बिना हिंदुओं को जोड़े हुए भारत में, हिंदुस्तान में कोई भी पार्टी मजबूत हो ही नहीं सकती, सरकार बना ही नहीं सकती। ये उनका एंटोनी पैनल भी आया था 2014 के चुनाव में Congress की हार के बाद, जो इन लोगों ने मंथन किया था, रिपोर्ट तैयार की थी, उसमें भी कहा था कि जो बातें Congress ने की, जो मुद्दे उठाए, उससे Congress को नुकसान हुआ है। मुद्दे क्या थे? वही इंटॉलरेंस का मुद्दा, वही हिंदू मुस्लिम का मुद्दा, सांप्रदायिकता का मुद्दा। पीएम मोदी को, जो उस समय कैंडिडेट थे भारतीय जनता पार्टी की तरफ से प्रधानमंत्री के, उनको टारगेट ही इसलिए किया जा रहा था कि उनको गुजरात दंगे का दोषी बताया जा रहा था। तो ये सारे के सारे ये दिखाने की कोशिश थी कि हिंदुस्तान में हिंदू अत्याचार करते हैं मुसलमानों के ऊपर, जैसे हिंदुस्तान पाकिस्तान है, पाकिस्तान की तरह तो हिंदुस्तान में हिंदू रहे नहीं है। पाकिस्तान में मुसलमान रोज रोज कन्वर्ट, कन्वर्ट करवाते हैं हिंदुओं को, इस्लाम स्वीकार करवाते हैं। हर रोज कुछ न कुछ घटनाएं आती हैं हिंदुओं पर अत्याचार की। हिंदुस्तान में उल्टा है, यहाँ पर आरोप लगता है मुसलमानों के ऊपर कि वो हिंदुओं का कन्वर्जन करवा रहे हैं, हिंदू से मुसलमान बनाने के लिए पूरी कॉन्स्पिरेसी की जा रही है। और ये एक बहुत बड़ी बात है कि किसी बहुसंख्यक वाले धर्म को उसके अल्पसंख्यक धर्म वाले कन्वर्ट करवा रहे हैं। अब यूरोप में जाके कोई मुसलमान हो या हिंदू हो, क्रिश्चियनों को हिंदू या मुसलमान बनाए, ये वहाँ के लिए बड़ी चुनौती होती है, हिंदुस्तान के लिए बड़ी चुनौती रही है। क्योंकि अगर एक भी खबर कोई बता दे, एक भी ऐसी जो भी मुद्दे चलते हों पूरे अरब कंट्री में, अफ्रीका में या पाकिस्तान बांग्लादेश में, कि पाकिस्तान बांग्लादेश या अरब के देशों में कुछ मुसलमानों ने हिंदू धर्म अपना लिया या वहां पर कन्वर्जन के लिए कोई एक संस्था काम कर रही है, ऐसा नहीं होता है। ये होगा तो उन लोगों को जिंदा जला दिया जाएगा, सीधे फांसी पर लटका दिया जाएगा। लेकिन हिंदुस्तान में लिबरल व्यवहार है, लिबरल सरकारें रही, तुष्टिकरण की राजनीति रही, तो ये सब चलता रहा। लेकिन अब Rahul Gandhi security का मसला उठाए, होम मिनिस्ट्री ने रिपोर्ट दी, CRPF ने बता दिया। अब तो सवाल यह है कि आप दिल्ली से चलते हुए उत्तर प्रदेश जाएंगे, हरियाणा जाएंगे, पंजाब जाएंगे, हिमाचल में एक दिन रुकेंगे और फिर जम्मू कश्मीर जाएंगे। अब यहां से तो आगे CRPF वाला आपको नोटिस देगा, क्योंकि आप उसके ऊपर सवाल उठा रहे हैं और वो बार-बार इस बात का जिक्र कर रहा है कि भाई आप हमें स्वतंत्रता नहीं देंगे सुरक्षा प्रदान करने की, तो हम कैसे करेंगे? क्या राहुल गांधी को पकड़ के बंद कर दे CRPF वाला, या जेड प्लस सिक्योरिटी उनको मिली हुई है, सिक्योरिटी घेरे से बाहर जाने पर राहुल गांधी को अरेस्ट कर ले? ये कुछ हो सकता है सवाल। तो अब तो जेड प्लस सिक्योरिटी के घेरे में रहने वाले राहुल गांधी को एक एक बात ध्यान रखना चाहिए कि वो भीड़ में कैसे चल रहे हैं।
पर जिस तरह से आपने बताया कि अब सेंसिटिव एरिया में वो एंटर करने वाले हैं, तो क्या लगता है जिस तरह से वो हीरोगिरी दिखाते हैं, कभी खेलने लगते हैं सड़क पे, कभी योगा करने लगते हैं, कभी किसी को गोद में उठा लेते हैं, अलग-अलग तस्वीरें भी आती हैं सोशल मीडिया पे, उस पर वो लगाम लगा पाएंगे या नहीं?
देखिए, उनको लगाम तो लगाना पड़ेगा। अब तो ये उम्मीद है कि अगर पंजाब में घुसते हैं, उसके बाद जम्मू कश्मीर में जाते हैं, तो ये दोनों जगहों पर उनके सिक्योरिटी ऑफिसर जो हैं वो गृह मंत्री को भी रिपोर्ट देंगे और गृह मंत्रालय से आदेश आने वाला है, सख्त आदेश है। इस बीच जो Congress ने सवाल उठाए हैं उसी का जवाब है कि भाई आप सिक्योरिटी के घेरे से बाहर नहीं जा सकते। ये Congress मखौल बनाती है। Congress ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की भी बात कई जगह वीडियो आपको दिखाई पड़ेंगे।
ये तो अरविंद केजरीवाल वाली बात हो गई कि सिक्योरिटी दे दो, सिक्योरिटी दे दो, दे दो और ऑटो में बैठ के घूमते हैं।
बिल्कुल यही बात है कि सिक्योरिटी, पहले सिक्योरिटी से इनकार कर देंगे, फिर सिक्योरिटी चाहिए, सिक्योरिटी मिल गई तो फिर उसको उल्लंघन करेंगे। तो ये स्थितियां Congress की रही है, आम आदमी पार्टी की रही है। लेकिन राहुल गांधी के जो सलाहकारों ने ये मुद्दा उठाया उसका मतलब है कि उन्होंने राहुल गांधी को फंसा दिया है। अब यात्रा में समस्याएं आएगी सिक्योरिटी को लेकर और राहुल गांधी पंजाब में हीरो नहीं बन पाएंगे, कश्मीर में हीरो नहीं बन पाएंगे। उन दोनों जगहों पर इनको सुरक्षा का ध्यान रखना पड़ेगा, जो कि यात्रा के लिए सबसे महत्वपूर्ण जगह इन लोगों ने माना, सबसे ज़्यादा समय दे रहे हैं। उत्तर प्रदेश में तो दो से ढाई दिन का टाइम है, दिल्ली से निकलेंगे दो दिन रहेंगे उत्तर प्रदेश में, लेकिन पंजाब में आठ दिन रहना है। उसके बाद हिमाचल में एक दिन रह के जम्मू कश्मीर में पंद्रह दिन के करीब इनको गुजारना था, वो धीरे धीरे कम हो गया, बीस फरवरी तक था, उसके बाद छब्बीस जनवरी की बात उन्होंने की, उसके बाद अब तीस जनवरी तक की बात कर रहे हैं। तो ये कंट्रोवर्सी चलती रही, लेकिन सुरक्षा का एक बड़ा मुद्दा है। और दूसरी तरफ बड़ा मुद्दा है कि इस बीच इन लोगों ने जितने प्रेस कॉन्फ्रेंस किए, चाहे आईबी रिपोर्ट की बात की नौ दिन के अंदर, या फिर जो प्रेस कॉन्फ्रेंस में Bharat Jodo yatra के संदर्भ में इन्होंने सांप्रदायिकता की बात की, भारत में सांप्रदायिकता तनाव बढ़ रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी है जो यहाँ हिंदुओं को भड़का रही है, ये सारे वही मुद्दे हैं जो दो हज़ार चौदह में मोदी को मजबूत किया था। तो 2019 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को और ज्यादा मजबूत किया था, 250 से 300 पार कर दिया, अब 300 से 400 पार करेगा। यानी Bharat Jodo yatra से Congress को जितना फायदा दिखता है उससे ज्यादा फायदा भारतीय जनता पार्टी और पीएम मोदी को मिल रहा है। पीएम मोदी और धीरे-धीरे मजबूत हो रहे हैं क्योंकि इनका मुद्दा ही एक होता है। ये 8 साल पहले जो मुद्दा उठा रहे थे वही मुद्दा इनका आज भी है, भारत जोड़ना है, यानी भारत बिखरा हुआ है। भारत क्यों बिखरा हुआ है? क्योंकि यहाँ के बहुसंख्यक जागृत हो चुके हैं, यहाँ के बहुसंख्यक अपने अधिकारों के लिए लड़ रहे हैं, यहाँ के बहुसंख्यक यानी हिंदुओं को अपने अधिकार का पता हो गया है, इसलिए अल्पसंख्यकों को तकलीफ हो रही है यहाँ रहने में। तो अल्पसंख्यकों के तकलीफ को दूर करने की पूरी जिम्मेदारी बहुसंख्यकों की नहीं है। भावनाएं इनकी भी आहत होती है और ये अब सिर्फ और सिर्फ अपने अधिकारों की बात कर रहे हैं, उसमें तकलीफ हो रही है और उन अधिकारों को दबाने की कोशिश Congress और राहुल गांधी कर रहे हैं।
जी, हालांकि ब्रेक में राहुल गांधी का एक और एजेंडा एक्सपोज हो चुका है कि वो Bharat Jodo yatra पे इसलिए निकले हैं ताकि वो 2024 में पीएम मोदी को टक्कर दे पाए, क्योंकि उम्मीदवार पीएम की घोषणा कर चुकी है Congress की, राहुल गांधी ही होंगे पीएम उम्मीदवार 2024 में।
बिल्कुल, और इसका भी परिणाम आने वाला है, धीरे धीरे आ रहा है। जैसे इस बीच यात्रा में वही कहा गया ना कि जो मंथन हुआ वो इतना निगेटिव मंथन था कि उससे अमृत की जगह विष निकला है।
विश मिल गया जी।
अब इन्होंने इस समय प्रधानमंत्री के उम्मीदवार के तौर पर इनको पेश कर दिया। अब भले ही ऊपरी तौर पर राजनीति में ऐसा नहीं होता है कि डायरेक्ट कोई किसी के बारे में कुछ कह दे, लेकिन ऊपरी तौर पर नीतीश कुमार बधाई दे दें या फिर मायावती और अखिलेश यादव बधाई दे दें, संजय राउत भी सहमत हो जाए, लेकिन अखिलेश यादव या मायावती दोनों यात्रा में शामिल होने से इनकार कर चुके हैं।
संजय राउत भी सहमत हो गए हैं। जी बिल्कुल।
नीतीश कुमार जो इतने दिनों से जनता परिवार को एक करने की कोशिश कर रहे हैं, जिन्होंने भाजपा का साथ ही इसलिए छोड़ा है कि पीएम का उम्मीदवार बनाया जा सके, ये लोग आखिर में एक साथ नहीं आ सकते। अब Congress को और कमजोर करने की तैयारी में ये लोग लग चुके हैं। जो थोड़ी बहुत संभावनाएं इस बात की थी कि यूपी में मायावती, अखिलेश यादव और Congress के साथ गठबंधन हो सकता है, वो संभावना भी टूट गई। और वहां पर जो लोकसभा चुनाव में बिहार में नीतीश कुमार चाह रहे हैं कि Congress को अलग थलग कर दो, राजद जदयू का गठबंधन हो और दोनों का गठबंधन होगा तो पार्टियों में टिकट का बंटवारा भी होगा तो बराबर बराबर का होगा। इन लोगों को साथ रखने से नुकसान हो रहा है, जिसका कोई वोट बैंक नहीं है, आधार नहीं है। तो ये पूरी चीजें चल रही है साथ में और ये 9 दिन के ब्रेक का असर है ये और ब्रेक फेल हो गया है।
कि ब्रेक फेल हो गया है।
बिल्कुल, धन्यवाद।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद समझाने के लिए। तो CRPF राहुल गांधी को जेड प्लस श्रेणी की सुरक्षा मुहैया कराती है। सुरक्षा एजेंसी ने आरोपों का जवाब दिया था जिसमें कहा गया था कि राहुल गांधी के लिए सुरक्षा व्यवस्था पूरी तरह से दिशा निर्देशों के अनुसार की गई है। पैदल मार्च के दौरान CRPF ने राहुल गांधी की ओर से कुल एक 13 उल्लंघनों का हवाला दिया। तो वहीं दूसरी तरफ Congress की तरफ से जानकारी दी गई है कि Bharat Jodo yatra 20 जनवरी को जम्मू कश्मीर में प्रवेश करेगी। 30 जनवरी को श्रीनगर में इस यात्रा का समापन हो जाएगा, जहां राहुल गांधी तिरंगा फहराएंगे। कश्मीर के लाल चौक पर भारत का झंडा फहराकर राहुल गांधी यात्रा की समाप्ति का ऐलान करेंगे। आज के हमारे खास शो में फिलहाल इतना ही। देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।